नमस्कार, मैं हूं आपके संग नित्यम मंत्र यंत्र तंत्र वास्तु के विशेष कार्यक्रम के साथ। होली एक ऐसा रंग बिरंगा त्योहार है जिसमें हर धर्म के लोग पूरी जोश और उत्साह के साथ मनाते हैं। हम आपको बताएंगे कि होली का क्या है सही समय, क्या है सही तारीख। तो हमारे साथ बने रहिए, हम आपको एक एक चीज़ बताएंगे कि होली मनाने का क्या है सही तरीका, क्या है होलाष्टक, Holika Dahan की क्या है खास बातें और Rangwali Holi के दिन आपको क्या करना है खास। तो सबसे पहले हम चलते हैं होली 2019 का सही समय और सही तारीख। देखिए, होली की शुरुआत होती है होलाष्टक से। होलाष्टक जो इस साल आठ दिनों की है, जो 13 मार्च से लेकर के 20 मार्च तक है, जो Holika Dahan के साथ ही समाप्त हो जाएगा। होलाष्टक को ज्योतिष की दृष्टि से एक दोष माना जाता है, जिसमें सभी शुभ कार्य वर्जित माना गया है, जैसे कि विवाह, गृह निर्माण, गृह प्रवेश, गर्भाधान, सारे शुभ कार्य को वर्जित माना गया है। इसके बाद होली की जो सबसे महत्वपूर्ण पर्व है वो होता है Holika Dahan, जिसे हम छोटी होली भी बोलते हैं, जो 20 मार्च 2019 को है। इसके बाद जो सबसे महत्वपूर्ण पर्व है होली, जिसे हम धुलंडी भी बोलते हैं, धुलेंडी भी बोलते हैं, या इसे Rangwali Holi भी बोला जाता है, जो 21 मार्च 2019 को है। अब हम बताते हैं कि Holika Dahan की क्या है खास बातें। देखिए, होली के पर्व में सबसे महत्वपूर्ण पर्व होता है Holika Dahan, जो फाल्गुन महीने की शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि को मनाई जाती है। आठ दिन की होलाष्टक में जमा की गई लकड़ियों और उपलों को एकत्रित करके Holika Dahan मनाया जाता है, जो होलिका पूजन के बाद होता है। Holika Dahan के बारे में एक कथा आती है। भक्त प्रहलाद के पिता हिरण्यकश्यप खुद को भगवान मानता था और वो विष्णु विरोधी थे, जबकि भक्त प्रहलाद विष्णु भक्त थे, हमेशा विष्णु भक्ति में लगे रहते थे। हिरण्यकश्यप ने अपने बेटे प्रहलाद को विष्णु भक्ति से रोका और जब प्रहलाद ने नहीं माना तो हिरण्यकश्यप ने उसे मारने का प्रयास किया। इसी क्रम में हिरण्यकश्यप ने अपनी बहन होलिका से सहायता मांगा, जिसे आग में न जलने की वरदान प्राप्त थी। अपनी भाई की बात मानकर होलिका ने अपने भाई की सहायता के लिए राजी हो गई और उसने क्या किया कि प्रहलाद को अपने गोद में लेकर के आग में बैठ गई। भगवान विष्णु की कृपा से होलिका आग में जलकर राख हो गई और प्रहलाद बच गया। तो इसीलिए Holika Dahan को हम सत्य और सच्चाई की जीत का भी पर्व मानते हैं, जिसमें प्रहलाद को सच्चाई का प्रतीक माना जाता है और होलिका और हिरण्यकश्यप को बुराई का प्रतीक माना जाता है। इसके बाद हम आपको बताते हैं कि Rangwali Holi की क्या है खास बात।
देखिए, चैत्र मास की कृष्ण पक्ष की प्रतिपदा को Rangwali Holi मनाई जाती है, जिसे धुलेंडी भी कहा जाता है, जो Holika Dahan के अगले दिन मनाई जाती है, जो इस साल 21 मार्च 2019 को है। इस दिन लोग एक दूसरे पर रंग, अबीर, गुलाल फेंकते हैं, ढोल बजाकर होली की गीत गाए जाते हैं और घर घर में जाकर लोगों को रंग लगाया जाता है। होली के दिन लोग पुराने गिले शिकवे को भूलकर गले मिलते हैं और फिर से दोस्त बन जाते हैं। तो मैंने आज आपको बताया कि होली का क्या है सही समय, क्या है सही तारीख, कैसे आपको होली मनाना है, क्या है होलाष्टक, होलाष्टक के समय में आपको शुभ कार्य वर्जित है, ये आपको नहीं करना है। इसके साथ साथ मैंने आपको बताया कि Holika Dahan की क्या है खास बात और Rangwali Holi के दिन आपको क्या करना है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, ताकि वो अपने ज़िंदगी में भी होली की इस खास मौक़ों का फ़ायदा उठा करके अपने ज़िंदगी को भी रंग बिरंग से भर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।